हलो दोस्तों स्वागत है आप सबका जी गुरु जी में मैं वर्शा आज फिर से आपके लिए एक और इंफोर्मेशनल वीडियो लेकर के आ रही हूँ आज की वीडियो में हम बहुत सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे सबसे पहले हम MBA एक्जाम के बारे में बात करेंगे फिर कौन कौन सी जगह पे कौन से कोचिंग इस्टिट्यूट सबसे जादा अच्छा है उसके बारे में इन डीटेल बात करेंगे तो चलिए पहले थोड़ा CAT के exam के बारी में जान लेते हैं CAT जिसे की common aptitude test भी हम कहते हैं इस exam में आपका जो paper level होता है वो सभी MBA के level में सबसे tough paper का level CAT कम बाना जाता है और यहां से आपको इंडिया के सभी top institutes में admission भी provide किया जाता है यहां तब की CAT में अगर आपकी rank थोड़ी कम भी है तो आपको बाकी institutes भी बहुत प्यार से admission देते हैं और बहुत ही अच्छा package भी लगता है CAT qualify करकर जिन जिन colleges में बच्चे जाते हैं वहां उनकी placement इंडिया के बाहर भी लगती हैं abroad और इंडिया की सभी top companies में वह लोग जाते हैं तो यह हो गए आपके CAT के बारे में की CAT exam किस चीज़ का है MBA का exam है यह MBA करवाने के लिए और क्या इसकी खासियत है अब बात करते हैं इसकी paper pattern के बारे में इसमें आपका reasoning आता है, aptitude आता है, verbal ability and reading comprehension यह आता है टोटल तीन section आपके इसमें आती हैं इसके अलावा आपका यहां पर जो main paper होता है वो aptitude test यह कहलाता है इसलिए यह तीनों section इसमें बहुत जादा important है quantitative aptitude पर बहुत जादा focus करना बहुत जादा ज़रूरी है आगे जाने से पहले आपको यह बता दूँ कि इस exam में negative marking कितनी है इस paper में आपको सही answer के plus 3 marks मिलते हैं और गलत answer के minus 1 marks मिलते हैं यानी 33% या 0.33 की negative marking इसे हम कह सकते हैं और मैं आपको हमेशा से एक चीज़ कहती आई हूँ कि जिन भी paper में negative marking है उनमें please question गलत attempt करने से बचिए तुक्के बाजी लगाने से बचिए क्योंकि यहाँ पर आपका नुकसान सिर्फ 0.33 marks का नहीं यहाँ पर आपका नुकसान 1.33 marks का है यानी cat के paper के accordingly देखा जाए तो यहाँ आपका 4 marks का नुकसान है यानी जो मिलने वाले 3 marks थे वो तो गए ही गए साथ के साथ 1 mark और चले गए विकर्स उसमें आपका negative marking हो गया तो please इस चीज को ध्यान रखिए और इस paper को पूरे focus के साथ attempt कीजिए दोस्तों आगे जाने से पहले आपको बता देना चाहते हूँ कि हम already एक video upload कर चुके हैं जहां हमने सभी institute के बारे में in detail जाना है जहां हर top ranking की institute के बारे में एक short information और उनकी contact details आपको बताई है और उसके अलावा हर institute के बारे में in detailed video भी हम upload कर चुके हैं इन सभी videos का link नीचे description box में मौजूर है आप ये list देख सकते हैं कि कौन सी rank पर कौन सा institute है आपके अपने शहर में इस examination के लिए और हर institute की in detail video हमारे page पर आपको मिल जाएगी इसके अलावा एक single video जिसमें सभी ranking के बारे में उनकी चुटी खासियत, shortcut details, piece structure सब कुछ हमें उसमें explain किया है उस video का link भी नीचे description box में मौजूद है पढ़ते हैं अब आगे दोस्तो आज मैं आपके लिए आगई हूँ इंडिया के एक बहुत ही famous जगे मुंबई और मुंबई की भी एक बहुत ही famous location दादर में जी हाँ दादर दादर के नाम से ही हमें बहुत सारे लोग दादर station, सिद्धे विनायक मंदिर, temples और समुदर याद आ जाता है लेकिन इसी दादर में बहुत सारे लोग government jobs की और entrance exams की भी preparations कर रहे हैं और उन्हीं लोगों के लिए आज हम ये video लेकर के आए हैं तो जितने भी लोग दादर में MBA की preparations कर रहे हैं, CAT की preparations कर रहे हैं उनके लिए ये video है, specialized video है, इस कुछ minute की video को last part देखिएगा क्योंकि ये कुछ minute आपको आपकी preparations के लिए बहुत ज़ादा support करेंगे, बहुत ज़ादा help करेंगे दोस्तो आज में आपके लिए लेकर के आगई हूँ, IMS CAT Institute के formation लेकर के, IMS CAT Institute पूरे इंडिया का specialized CAT Institute है और ये दादर में rank number 2 का सबसेचा Institute है, इनके features की बात करें तो इनके features आपके सामने screen पर मौझूद है ये institute आपको बहुत ही unique, बहुत ही अच्छी, बहुत ही beautiful way में पढ़ाते हैं, यहाँ पर आपको tricks सिखाई जाती है कि किस तरीके से आप reasoning या aptitude को clear कर सकते हो जितने भी ऐसे आपके paper होते हैं, जो की aptitude basis होते हैं, वो सभी आपके detailed questions solve करने से नहीं solve हो सकते हैं क्योंकि इन में आपका time बहुत कम होता है, questions बहुत जादा होते हैं, negative marking भी होती है तो यहाँ पर आपकी सारी चीज़े होती हैं, तो आपको advanced level की तयारी करने पड़ती है पहले यहाँ पर आपको basic तयारी करने पड़ती है, basic तयारी में आप हर question के बारे में in detail जमते हो कि किस तरीके से इसे solve किया जाता है, उसके बाद आपको यहाँ पर trick सिखाई जाती है कि किस तरीके से इसको जल्दी से जल्दी solve किया जा सकता है इस way में इसकी preparation होती है, इसके अलावा यहाँ पर आपको test series भी बहुत अच्छी provide की जाती है इस test series के basis पर आप अपने real exam का analysis देख सकते हो कि किस तरीके से paper होता है real exam का experience आपको proper यहाँ मिलता है इसका result आपको अगले दिन दिया जाता है, आपके साथ यहाँ पर आपको आपकी strong points और negative points जो weak points हैं वो भी आपको समझाए जाते हैं, किस तरीके से इनको आपको improve करना है और कैसे इनसे ज्यादा अच्छे marks निकलवानी हैं, यह भी आप यहाँ पर देख सकते हो, इनके पारे में समझे तो दोस्तों इनकी contact details आपके सामने screen पर मौझूद है आप इन्हें visit कर सकते हो, आप इन्हें contact कर सकते हो, और और जाधा details के लिए आप हमारे page को भी visit कर सकते हो हमारे page का link नीचे description box में मौझूद है थैंक्यू सो मच दोस्तों हमारी आज की वीडियो देखने के लिए, हमारी वीडियो को प्लीज लाइक, शेर कीजिए ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेर कीजिए, लाइक कीजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि हम कैसी informational वीडियो आपके लिए हमेशा लिकर के आते रहते हैं साथ के साथ bell बटन को भी प्रेस करना बिल्कुल मज़ हुए मिलती हुँ अपने अगली वीडियो में जहां हम बात करेंगे एक नए एक्जाम की, एक नए इलिकेशन की तब तक के लिए all the very best point of preparation